आज हम बात करेंगे अगर आपने July 2022 सेशन में फ़र्स्ट ईयर में एडमिशन लिया है या फिर July 2022 सेशन में सेकेंड ईयर या फिर थर्ड ईयर का री रजिस्ट्रेशन करवाया है तो ये वीडियो स्पेशल आपके लिए है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको दो ऐसे काम बताने वाला हूँ जिसे अगर आप सही टाइम पर करते हैं तो इसमें आपका पैसा भी बचेगा और आपका टाइम भी बचेगा। तो इसके बारे में जानने के लिए वीडियो को पूरा देखिए और इग्नू से रिलेटेड सभी अपडेट और नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नए वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको हमारे वेबसाइट पर आना है और यहाँ पर आने के बाद आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा Student Management Portal, इस पर आप क्लिक करेंगे, ये पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको अपना अकाउंट लॉगिन करना होगा, जिसके लिए यहाँ पर आप अपना इनरोलमेंट नंबर डालेंगे। यहाँ से आप अपना प्रोग्राम कोड सेलेक्ट करेंगे, वेरिफिकेशन कोड जैसा यहाँ पर लिखा हुआ था यहाँ पर लिखेंगे, सबमिट पर क्लिक करेंगे तो आपका अकाउंट लॉगिन हो जाएगा, जहाँ पर आपका सभी डिटेल्स बताया जाता है। तो यहाँ पर आपको ये भी बताया जाता है कि आपने फ़र्स्ट ईयर में एडमिशन कब लिया है, सेकेंड ईयर या फिर थर्ड ईयर का री रजिस्ट्रेशन कब करवाया है। तो इसे चेक करने के बाद आपको जो पहला काम करना है वो आपको क्या करना है कि आपको एग्जाम फॉर्म फिलअप करना होगा। अब देखिए एग्जाम फॉर्म फिलअप किसे करना है, ये जो वीडियो है एक तरीके से ये आपके लिए रिमाइंडर वीडियो है। तो देखिए अगर आपने अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम में या फिर पोस्ट ग्रेजुएट प्रोग्राम में या फिर किसी भी डिप्लोमा प्रोग्राम में July 2022 सेशन में फ़र्स्ट ईयर में एडमिशन लिया है या फिर सेकेंड ईयर या फिर थर्ड ईयर का री रजिस्ट्रेशन करवाया है, तो अभी आपको क्या है कि अभी आपको जून 2023 सेशन में फ़र्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर का एग्जाम देना होगा, जिस भी ईयर का आप एग्जाम देने के लिए एलिजिबल है। तो उसके लिए अभी आपको एग्जाम फीस सबमिट करना होगा। और एग्जामिनेशन फीस सबमिशन का लास्ट डेट है 15 अप्रैल 2023। अगर आप 15 अप्रैल के बाद एग्जाम फीस को सबमिट करते हैं तो इसमें आपका ज़्यादा पैसा लगेगा, क्योंकि इसमें आपको लेट फीस का चार्ज देना होगा। यानी कि 16 अप्रैल से 25 अप्रैल तक आप एग्जाम फीस को सबमिट करते हैं तो 500 रुपये आपका फाइन लगेगा और पर सब्जेक्ट का 200 रुपये रहेगा। और वहीं अगर आप 26 अप्रैल से लेकर के 10 मई तक एग्जाम फीस को सबमिट करते हैं तो ऐसे में आपको ग्यारह सौ रुपये फाइन देना होगा और पर सब्जेक्ट का 200 रुपये रहेगा ही। तो आपको क्या करना है कि अगर अभी आप एलिजिबल है, जो मैंने आपको एलिजिबिलिटी बताया है उसके अकॉर्डिंग अगर एग्जाम फीस सबमिट करने के लिए एलिजिबल है तो आप 15 अप्रैल से पहले एग्जाम फीस को सबमिट कर सकते हैं। अगर देखा जाए तो अभी आपके पास 8 दिनों का समय बचा हुआ है, जब मैं यहाँ पर अभी वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ। टाइम पर आप फीस को सबमिट कर देंगे तो आप टाइम पर एग्जाम भी दे पाएंगे और इसमें फिर आपका ज्यादा पैसा भी नहीं लगेगा। तो जितने भी स्टूडेंट एलिजिबल है लास्ट डेट से पहले अपना एग्जाम फीस सबमिट कर सकते हैं। फिर जो 1 जून से लेकर के 6 July तक एग्जाम होने वाले हैं 30 वर्किंग डेज में, इसमें आप अपना एग्जाम दे सकते हैं। और इग्नू में यह भी होता है कि जिस भी सेशन में आप एग्जाम देते हैं तो आप जितने भी सब्जेक्ट का एग्जाम फीस सबमिट करते हैं उनका आपको असाइनमेंट बना करके भी सबमिट करना होता है एग्जाम से पहले। तो अभी आप जितने भी सब्जेक्ट का एग्जाम फीस सबमिट करेंगे उनका आपको असाइनमेंट बना करके भी सबमिट करना होगा।
असाइनमेंट के लास्ट डेट के बारे में बात करें तो अभी जून 2023 एग्जाम के लिए जो असाइनमेंट सबमिशन का लास्ट डेट है वो है आपका 30 अप्रैल 2023। 30 अप्रैल तक आप अपना असाइनमेंट ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन जिस भी मेथड में आपको सबमिट करने के लिए बताया गया है सबमिट कर सकते हैं। आपके रीजनल सेंटर या फिर स्टडी सेंटर की तरफ से असाइनमेंट किस मोड में सबमिट होने वाले हैं उसे आप इस वाले पोस्ट पर आकर के चेक कर सकते हैं। यहाँ पर सभी रीजनल सेंटर का इन्फॉर्मेशन दिया गया है। और बाई चांस अगर आपके रीजनल सेंटर की तरफ से असाइनमेंट सबमिशन का कोई भी गाइडलाइंस आपको नहीं बताया गया है तो जो भी आपका स्टडी सेंटर है स्टडी सेंटर पर जा करके आपको अपना असाइनमेंट ऑफलाइन मोड में सबमिट करना होगा। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इग्नू से रिलेटेड सभी अपडेट और नोटिफिकेशन इंस्टेंटली पाने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक नीचे दिया हुआ है। साथ ही में आपका कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।